मेष, आज हो सकता है कि आप समझबूझ से ना काम करके कुछ अप्रत्याशित करें जिससे आपके मन को खुशी मिले, किंतु ध्यान रहे कि ऐसा ना हो कि कोई ऐसा नुकसान हो जाए जिसके लिए आपको पछताना पड़े। अपनी योग्यता पर भरोसा रखें और किसी की भी बात के कारण इतना प्रभावित ना हो कि आपके आत्मविश्वास में कमी हो। अपने आप को हर परिस्थिति में संयमित बनाए रखें। आज किसी नए व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगी। यह बदलाव का समय है। रिश्तों में नई शुरुआत होने के योग हैं। किसी रोमांटिक रिश्ते की शुरुआत हो सकती है। प्रोफेशन, कोई नया प्रोजेक्ट हाथ लग सकता है जिसका आप कुछ समय से इंतजार कर रहे थे। लव, किसी नए रिश्ते की शुरुआत हो सकती है आज। याद रखें कि अपने रिश्तों में आपका आत्मसम्मान बना रहे। हेल्थ, स्वास्थ्य को लेकर चिंतित न हो, मन में शांति और संतुष्टि की भावना बनाए रखें, सेहत अच्छी रहेगी। वृष, आज अपने मन की बात अवश्य व्यक्त करें। आपके विचार सही दिशा में जा रहे हैं। कमी केवल आपके आत्मविश्वास में है, उसे संभाल लें तो में आसानी से सफलता मिलेगी। दूसरों से अपने आइडियाज के बारे में विचार विमर्श करें, किंतु अपने विचारों को भी महत्व दें। अपने आप को किसी से कम ना समझें। आपके पास संसाधन की कमी नहीं है। अनुभव के साथ आपका आत्मविश्वास भी बढ़ जाएगा। प्रोफेशन, किसी बड़े की सलाह से ही कोई नया काम आरंभ करें। आज नए व्यापार का प्रस्ताव आ सकता है। लव, प्रियजनों के साथ आज अच्छा समय बिताएंगे। अपने लिए भी थोड़ा समय अवश्य निकालें। अपने व्यक्तित्व का निखार करेंगे तो रिश्तों में गहराई बढ़ेगी। हेल्थ, स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। यदि किसी रोग से परेशान हैं तो उससे निजात के लिए तनाव कम करें और किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह करें। मिथुन, आज काम में मन नहीं लगेगा। यदि अपने काम से उब गए हैं तो जिस काम में रुचि हो उसके लिए नियमित रूप से थोड़ा समय अवश्य निकालें। इससे मन और मस्तिष्क तरोताजा रहेगा और नए लोगों से भी मिलने का मौका मिलेगा। सामाजिक मेलजोल बढ़ने से व्यवसाय में भी लाभ होगा और निजी रिश्तों में नयापन आएगा। प्रोफेशन, आप काफी समय से जिस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं वह पूर्णता के नजदीक है। थोड़ा ब्रेक लें और फिर उस पर नए जोश से काम करें। लव, यदि अविवाहित हैं तो रिश्ता ढूंढने के लिए तनावपूर्ण स्थिति न उत्पन्न करें। कभी कभी देर होना आपके हित में होता है। हेल्थ, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। शरीर से उतना ही काम लें जितनी उसकी क्षमता हो, नहीं तो यह रोग को निमंत्रण देने जैसा होगा।
कर्क, आज आप में भावुकता की अधिकता रहेगी, जिस कारण मूड स्विंग होंगे। अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें, नहीं तो ऐसी मनस्थिति में लिए हुए निर्णय गलत हो सकते हैं। यदि कोई व्यवसाय आरंभ करने जा रहे हैं तो उससे संबंधित दस्तावेज अच्छे से जांच लें। यदि यह व्यवसाय साझेदारी में है तो सावधान रहें और सभी कार्यवाही लिखित में करें, ऐसा ना हो अनजाने में आपका नुकसान हो जाए। अपनी जिम्मेदारियों को अनदेखा ना करें। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में अपना काम में फोकस बनाए रखें। अपने काम में किसी वजह से कोई कमी ना होने दें, नहीं तो आपको इसका दोष मिलेगा और नुकसान हो सकता है। लव, प्रियजनों के साथ आज अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा। आपको कोई नया प्रपोजल आ सकता है किसे आप मना नहीं कर पाएंगे। हेल्थ, स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, किंतु बदलते मौसम के कारण कोई रोग परेशान कर सकता है। सिंह, आज अपनी ऊर्जा व्यर्थ चिंताओं में लगाने की बजाय उसे सकारात्मक कार्यों में लगाएं, लाभ होगा। किसी रिश्ते को लेकर परेशान हैं तो उससे संबंधित निर्णय को न टालें, नहीं तो यह और कष्टदायक हो जाएगा। यदि किसी के लिए मन में भावनाएं हैं तो उन्हें व्यक्त अवश्य करें। परिस्थिति के अनुकूल होने का इंतजार करें। आज विद्यार्थियों को अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में किसी निर्णय को लेकर दुविधा में है तो किसी से सलाह अवश्य लें। बहुत ज्यादा देर ना करें निर्णय लेने में, नहीं तो परिस्थिति और बिगड़ सकती है। लव, रिश्तों में आज कोई भी फैसला भावुकता में आकर न लें, किसी एक्सपर्ट से सलाह करें। हेल्थ, सेहत का ध्यान रखें। चिंताओं के कारण अपनी सेहत पर असर न होने दें। मेडिटेशन, योग और प्राणायाम आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। कन्या, आज का दिन मिश्रित फलदायी रहेगा। परिस्थिति में यदि कोई परेशानी बनी हुई है तो वह जल्द ही हल हो जाएगी। अपने मन में कोई नकारात्मक भावना आने दें। काम में पूरा फोकस बनाए रखें। व्यवसाय के लिए आज का दिन बहुत लाभकारी रहेगा, इसका पूरा फायदा उठाएं। परिस्थिति में अपने आप को स्थिर बनाए रखें। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में अपने आसपास के वातावरण की नकारात्मकता के कारण निराश न हो। अपने प्रयास में कोई कमी न होने दें। लव, आज रिश्तों से संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय न लें, उचित समय का इंतजार करें। हेल्थ, अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए आपको निरंतर प्रयास करने की आवश्यकता है। अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाए, नहीं तो बदलते मौसम में रोग परेशान करेंगे।
तुला, आज मन में असंतोष की भावना बनी रहेगी। मित्रों से मेलजोल करने का मौका मिलेगा, फिर भी मन में एक खालीपन सा महसूस हो सकता है। थोड़ा समय मेडिटेशन में बिताएं, इससे आपके मन को शांति मिलेगी और आध्यात्मिक प्रगति के लिए भी यह एक अच्छा कदम है। विद्यार्थियों को पढ़ाई में ध्यान देने की आवश्यकता है, नहीं तो भविष्य में परेशानी हो सकती है। कंपटीशन परीक्षा के लिए थोड़ी और मेहनत की जरूरत है। प्रोफेशन, अपने लक्ष्य को पाने के लिए थोड़ी और मेहनत की आवश्यकता है। अपने विचारों में स्थिरता लाने का प्रयास करें। लव, आज परिवार के साथ कहीं घूमने की योजना बना सकते हैं, किंतु ध्यान रखें कि यह आपके काम पर कोई असर ना डाले। हेल्थ, स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। तनाव और चिंता के कारण सेहत में कुछ परेशानी हो सकती है। वृश्चिक, आज का दिन मिश्रित फलदायी रहेगा। प्रोफेशनल तौर पर आज कुछ परेशानी हो सकती है, परंतु निजी जीवन में आपकी भावनात्मकता के कारण आप किसी बड़े तनाव से बच सकते हैं। आज अपने आप के लिए थोड़ा समय अवश्य निकालें और अपनी देखभाल करें। जितना समय आप अपने आप को देंगे उतना ही शांत महसूस करेंगे। प्रोफेशन, उतना ही काम लें जितना आप आसानी से कर सकें। किसी को इम्प्रेस करने के लिए अपना बोझ ना बढ़ाए, नहीं तो लेने के देने पड़ेंगे। लव, रिश्तों में अपनी भावुकता के कारण आपको दूसरों को समझने में बहुत सहायता मिलेगी। निजी रिश्तों में कोई दिखावा ना करें। हेल्थ, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मेडिटेशन और आध्यात्मिक साधना के साथ साथ कोई शारीरिक व्यायाम जैसे योग भी अवश्य करें। धनु, आज का दिन कुछ परेशानियों भरा हो सकता है। भविष्य के लिए आज कोई योजना ना बनाए, नहीं तो बाद में उसमें बहुत फेरबदल करने पड़ सकते हैं। आज पुरानी गलतियों के कारण परेशानी उठानी पड़ सकती है। किसी की बात अपने दिल पर ना ले, ना ही उसके कारण अपने अहम को बढ़ने दे, नहीं तो यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। इससे न केवल आपके रिश्तों पर असर पड़ेगा बल्कि आपकी सेहत भी खराब हो सकती है। अपनी गलतियों को स्वीकार करें, उन्हें नकारने की बजाय उनसे सीख लें तो भविष्य में कई और गलतियों से बच सकते हैं। आप अपने लक्ष्य के बहुत करीब हैं, धैर्य से काम लें। प्रोफेशन, परिस्थिति प्रतिकूल हो सकती है आज, किंतु अपना संयम बनाए रखें। अपने आप को परिस्थिति के अनुसार ढाल लें। लव, प्रियजन के साथ किसी बात पर तनाव हो सकता है। आज अपना स्वभाव अड़ियल न रखें, अपने प्रियजन के दृष्टिकोण को समझने का प्रयास करें। हेल्थ, आज क्लियर क्वार्ट्ज या स्फटिक क्रिस्टल धारण करने से लाभ होगा।
मकर, आज का दिन कुछ परेशानियों भरा रह सकता है। कोई पुराने जानकार से मुलाकात हो सकती है जिससे कुछ लेन देन बाकी हो। यदि किसी के लिए मन में कड़वाहट हो तो उसे माफ जरूर करें। इससे आपकी सेहत बेहतर होगी और आपके कर्म अच्छे होंगे। व्यर्थ चिंता ना करें, परिस्थिति जल्द ही अनुकूल ही जाएगी। परिस्थिति के प्रति अनासक्ति का भाव रखें, इससे आपको लाभ होगा। नकारात्मक सोच से बचें और नकारात्मक सोच रखने वाले व्यक्तियों से भी दूर रहें। किसी भी स्थिति में निर्णय लेने से पहले थोड़ा इंतजार कर लें तो अच्छा रहेगा। प्रोफेशन, यदि कोई परिस्थिति आपके अनुकूल नहीं जा रही तो उसके लिए परेशान होने की बजाय उसे कैसे सुधार सकते हैं, इस बात पर ध्यान दें। नौकरी बदलने का योग बन रहा है। लव, प्रियजनों से बेवजह वाद विवाद से बचे, नहीं तो यह किसी बड़े झगड़े का स्वरूप ले सकता है। यदि किसी रिश्ते से आप खुश नहीं हैं तो उससे भागने की बजाय यह जानने का प्रयास करें कि वह रिश्ता आपके जीवन में क्यों आया। हेल्थ, स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। रोग से निजात के लिए निरंतर प्रयास करते रहें। मेडिटेशन और अपने इष्ट देव की भक्ति से मन को शांति मिलेगी। कुंभ, आज काम की डेडलाइन पूरी करने में परेशानी हो सकती है। दुविधाओं में निर्णय न लें, परिस्थिति के अनुकूल होने का इंतजार करें। आज विद्यार्थियों को अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए। किसी रिश्ते को लेकर परेशान हैं तो उससे संबंधित निर्णय को ना टालें, नहीं तो यह और कष्टदायक हो जाएगा। यदि किसी के लिए मन में भावनाएं हैं तो उन्हें व्यक्त अवश्य करें। आज अपनी ऊर्जा व्यर्थ चिंताओं में लगाने की बजाय उसे सकारात्मक कार्यों में लगाएं, लाभ होगा। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में किसी निर्णय को लेकर दुविधा में है तो किसी से सलाह अवश्य लें। लव, जिस परिस्थिति से बचने की कोशिश कर रहे हैं उसका जितना जल्दी सामना करेंगे उतना आपके लिए आसान होगा। हेल्थ, चिंताओं के कारण अपनी सेहत पर असर न होने दें। मेडिटेशन, योग और प्राणायाम आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। मीन, आज का दिन आपका मन काम में नहीं लगेगा। अपने जीवन की दिशा को लेकर मन में कुछ असमंजस बना रह सकता है। आप में भरपूर योग्यता होते हुए भी आप अपना कौशल पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, जिससे मन में असंतोष की भावना होती है। यदि आपके कुछ सपने हैं तो उन्हें पूरा करने के लिए आज कोई कदम अवश्य उठाएं, चाहे वह कितना ही छोटा हो। इससे आपकी ऊर्जा को उचित दिशा मिलेगी। प्रोफेशन, यदि अपना व्यवसाय आरंभ करना चाहते हैं तो यह उचित समय है। अवसर और साधन आसानी से प्राप्त होंगे। लव, अपने लिए भी थोड़ा समय अवश्य निकालें। अपने परिवार को अपनी जरूरतों के बारे में समझाएं। हेल्थ, स्वास्थ्य के लिए निरंतर प्रयास करने की आवश्यकता है। यदि किसी रोग से जूझ रहे हैं तो मॉडर्न चिकित्सा के साथ साथ अल्टरनेटिव चिकित्सा करने के अच्छा फल मिलेगा, जल्द रिकवरी होगी।